जय हिंद दोस्तों, मैं हूं major gaurav arya और आप देख रहे हैं majorly right. दोस्तों, इसके पहले कि मैं श्री ayodhya में क्या हो रहा है, दुनिया भर में क्या चल रहा है और क्या थ्रेट्स हैं, किसने धमकी दी, किसने आतंकी कार्रवाई करने की कोशिश करी, ये मैं आपको सब बताऊंगा। लेकिन उसके पहले हमारा एक चैनल है द राष्ट्र प्रथम। हम लोग कहते हैं ना, India first, always and every time, सबसे पहले भारत, इसीलिए हमने चैनल का नाम रखा है द राष्ट्र प्रथम। अच्छा दोस्तों, बड़े बड़े चैनल हैं इस वक्त श्री ayodhya में, बड़े बड़े चैनल हैं, करोड़ों रुपए का बजट। अब हम लोगों के पास तो कुछ है नहीं, देखिए we don't have very much, हम लोग बहुत छोटे हैं इन टर्म्स ऑफ ऑपरेशंस, लेकिन वहाँ पे आपको दुनिया भर के चैनल मिलेंगे। हमने भी बोला कि इतनी बड़ी चीज़ हो रही है, हजार साल में पहली बार हिंदुओं को देखने को मिल रहा है, क्योंकि जैसा मैं अक्सर कहता हूँ कि हम हम लोगों ने अपने बाप दादाओं से सिर्फ कहानियाँ सुनी मंदिर टूटने की, पहली बार इतना भव्य मंदिर बनते देख, वो भी रामलला का, तो यार भेजना तो किसी को था। तो प्रेम कश्यप हैं हमारे एंकर, और गोपाल हैं विजय यानी कि वीडियो जर्नलिस्ट, कैमरा पर्सन। तो प्रेम और गोपाल दोनों के दोनों गए हैं श्री ayodhya, इस वक्त वहीं पे हैं। आप हमारा जो नया चैनल है द राष्ट्र प्रथम, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है। मेरी आपसे रिक्वेस्ट है, आप जाइए ज़रा उसको सब्सक्राइब करिए चैनल को, बेल आइकन दबाना बिल्कुल भी मत भूलिएगा, ताकि उनको भी प्रोत्साहन मिले। ठंड में दिन रात दोनों के दोनों हमारे मित्र बड़ी मेहनत कर रहे हैं, और अगर आपका प्रोत्साहन मिल जाएगा तो उनका जोश भी दुगना हो जाएगा। अच्छा दोस्तों, जब हम श्री ayodhya की बात करते हैं, pran pratishtha की बात करते हैं, तो पूरी दुनिया में एक बिल्कुल जैसे फेस्टिवल, जैसे कोई उपलक्ष्य बहुत बड़ा है भी, है भी यार, इसमें कौन डिनाई कर सकता है। पूरी दुनिया में अब मैं बताता हूं कि UK की पार्लियामेंट में भजन हो रहे हैं, UK की पार्लियामेंट में जय श्री राम के नारे गूंज रहे हैं, UK की पार्लियामेंट के बीचों बीच। ये कौन लोग हैं जो ये कर रहे हैं, आइए उनसे आपको मिलवाते हैं। दोस्तों, सबसे पहले हमें नाम लेना पड़ेगा member of parliament Bob Blackman. Bob Blackman Bharat के हिंदुओं के बहुत अच्छे दोस्त हैं, और श्री बॉब ब्लैकमैन ही थे जिन्होंने 2017 में मुझे UK की पार्लियामेंट के अंदर अपनी टॉक देने के लिए इनवाइट करा था। मैं हाउस ऑफ कॉमन्स गया था 2017 में, तो वो मिस्टर बॉब ब्लैकमैन थे, मेंबर ऑफ पार्लियामेंट है सबसे पहले वो। उसके बाद राज राजेश्वर गुरुजी और स्वामी सूर्य प्रभा दीदी, ये सब लोग एकत्रित हुए वहां पे, बच्चे भी, और वहां पे श्री राम के भजन चल रहे हैं uk parliament के बीचों बीच। लोग कहते हैं हमने ऐसा दृश्य कभी नहीं देखा अपने जीवन में। यूनाइटेड किंगडम ही में, ओनली यूनाइटेड किंगडम के अंदर 200 से ज्यादा मंदिरों ने एक डिक्लेरेशन साइन करा कि वो कितने प्रसन्न हैं, कितने खुश हैं कि pran pratishtha हो रही है और प्रभु श्री राम वापस अपने घर आ रहे हैं साढ़े पाँच सौ साल से ज्यादा के बाद। देखिए, बहुत बड़ी बात है दोस्तों। कई लोग ना, मैं इसमें एक और बात कहना चाहता हूं, थोड़ी सी बात कंट्रोवर्शियल है।
बात यह है कि लोग कह रहे हैं कि इस वक्त क्यों करा, pran pratishtha सेलिब्रेट करने का क्या मतलब है? पूरा मंदिर तो बना नहीं, उसमें शंकराचार्य भी नहीं आ रहे, कुछ कुछ आ रहे हैं, अब सुनने में आ रहा है कुछ, अब आएंगे तब पता लगेगा, नहीं आएंगे तब पता लगेगा, अभी तो एक नहीं आ रहे। देखिए ऐसा है, आ कौन कौन रहे हैं? जिन्होंने राम जन्मभूमि के लिए लड़ाई लड़ी थी वो आ रहे हैं, ठीक है साहब। वो पूरा का पूरा क्षत्रिय समाज आ रहा है, वो सारे गांव आ रहे हैं जिन्होंने साढ़े पाँच सौ साल से न पगड़ी पहनी, न छाता उठाया, न चमड़े की चप्पलें पहनी, वो आ रहे हैं। वो आ रहे हैं जो राम के भक्त हैं, और मैं पूरा आदर करता हूं शंकराचार्य जितने भी हैं चार, उनका आदर करता हूं। लेकिन ये कहना कि अब नहीं होना चाहिए तब, देखिए Hinduism does not have the concept of a pope, और मैं बहुत आदरपूर्वक कह रहा हूं कि हिंदुइज्म में पोप का कोई सीन है ही नहीं, कोई कॉन्सेप्ट है ही नहीं, ना हमारी कोई एक सिंगल प्लेस ऑफ वर्शिप है जैसे हम कह सकते हैं कि जैसे मक्का है मुस्लिम्स के। और यही मुझे लगता है कि सनातन की खूबसूरती है, यही सनातन की सुंदरता है। आप इसको बांध नहीं सकते, आप इसको, लोग लोग कहते हैं ना कि इतने सालों के राज के बाद बाहर से आए ये बाबर और गजनवी, गौरी और पता नहीं कौन कौन खिलजी, फिर भी ये 85% हिंदू है ये देश, ऐसा कैसे? क्योंकि मैं अक्सर ही कहता हूं कि सनातन पानी की तरह है, आप पानी को ना जला सकते हैं ना पानी को आप काट सकते हैं। ये अजर है, ये अमर है, ये चलता रहेगा, हज़ारों साल से चलता चला आया है, हज़ारों साल तक चलता चला रहेगा, आगे भी चलता जाएगा ये। तो किसी का ये कहना कि क्यों कर रहे हैं, मैं इस बात से अग्री नहीं करता, पूरा आदर करता हूं जितने भी शंकराचार्य हैं, मैं आपका आदर करता हूं। लेकिन इसमें थोड़ा सा ये भी बात है कि अब लोगों की दृष्टि मठों से हटके ayodha चली जाएगी, इसमें कहीं ये बात भी है दोस्तों। अभी तक लोग कहते थे कि ये मठ, उधर मठ में जाइए, इधर जाइए, अब सारे के सारे हिंदुओं का फोकस जो है, जो centre of gravity of Hinduism है, अगर मैं आसान शब्दों में बोलूं, चाहे आप साउथ की बात करें, ईस्ट की बात करें, नॉर्थ की बात करें, वेस्ट की बात करें, सेंट्रल की बात करें, centre of gravity of Hinduism is moving towards Shri Ayodhya. हो सकता है कई लोगों को इससे, मैं किसी का नाम नहीं ले रहा, मैं सबकी इज्जत करता हूं, लेकिन हो सकता है कुछ लोगों को इससे परेशानी हो रही हो, क्योंकि अब अब मैदान में वो तो थे ही वहां पे हर समय, वो तो थे ही वहां पे हर समय, उन्हीं का घर है, लेकिन अब मैदान में औपचारिक रूप से प्रभु श्री राम उतर गए।
तो उनके सामने कौन टिकेगा? किसकी बिसात, किसकी औकात। अच्छा, यहां पे उत्तर प्रदेश पुलिस का जो एसटीएफ है वो एक ऑपरेशन करता है दोस्तों, और पता लगता है कि कुछ खालिस्तानी, उन्होंने पैसा दिया कुछ क्रिमिनल एलिमेंट्स को, और क्रिमिनल एलिमेंट्स को पैसा देके कुछ गड़बड़ करवाने की कोशिश करी। मैं उन क्रिमिनल एलिमेंट्स का नाम भी आपको बताता हूं दोस्तों। शंकर दुसाद, अजीत कुमार शर्मा और प्रदीप पुनिया, ये तीन लोग हैं जिनको खालिस्तानियों ने, खासतौर से गुरपतवंत सिंह पन्नू ने पैसे दिए और बोला कि जाओ अराजकता फैलाओ, कुछ करो वहां पे, गड़बड़ करो। इन तीनों को पकड़ लिया और इनमें से तीनों का क्रिमिनल बैकग्राउंड है दोस्तों। जो शंकर दुसाद है, ये राजेंद्र जाट एक गैंग है, राजेंद्र जाट गैंग, उसका मेंबर है। अब ये मुखिया है उस गैंग का, और इसको पैसे मिले खालिस्तानियों से कि जाओ तुम वहां पे एक्शन करो। और इन्होंने yogi adityanath जी को भी धमकी दी है, और ये धमकी आई है गुरपतवंत सिंह पन्नू से कि हम तुम्हें छोड़ेंगे नहीं। मैं एक बात कहना चाहता हूं, ये तुम उत्तर प्रदेश वालों को धमकी क्यों देते हो? ये काम हमारा है, हम देते हैं दुनिया को धमकी, ठीक है। स्वैग हमारा है, भौकाल हमारा है, ये वर्ड भौकाल भी हमारा है बाय the way, हमारा भौकाल तो है, ये शब्द भी भौकाल हमारा है। अब ये दो दो कौड़ी के टुटपुंजिया यूपी वालों को धमकी देंगे, अब ये दो दो कौड़ी के खालिस्तानी उत्तर प्रदेश वालों को धमकी देंगे। दो दिन गुजारो हमारे साथ में, बीप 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 बीप, ठीक है, आना जरा इधर यूपी। जिन लोगों को भी खुजली हो रही है, जिसको भी अपनी खाज मिटवानी है, बाबा की सरकार चल रही है, और यूपी वाले तो वैसे यूपी वाले हैं, आप आइए जरा। और जिस जिसके मन में मैल है, जिस जिसके मन में मैल है श्री ayodha को लेके और प्रभु श्री राम की जन्मभूमि, वहां पे इतना विशाल मंदिर बन रहा है, जिस जिसके मन में मैल है, आप उत्तर प्रदेश एक बार आ जाइए। कानपुर से लेके लखनऊ से लेके इलाहाबाद से लेके गोंडा से लेके वाराणसी से लेकर गाजियाबाद से लेकर पूरे के पूरे उत्तर प्रदेश में कहीं पर भी चले जाओ। भाई साहब, मैं कोई वायलेंस की बात नहीं करना चाहता, आप जानते हैं मैं शांति का पुजारी हूं, लेकिन मैं आपको एक बात बता दूं, ये जो बात है ना रामलला के मंदिर की, इसमें ना बोलना ना इसके बीच में पड़ना, मामला बहुत गड़बड़ा जाएगा, फिर संभाले नहीं संभलेगा। और खासतौर से उत्तर प्रदेश में तो बिल्कुल भी मत बोलना, क्योंकि it is a matter of great honour and privilege for us and for our generations in the past and in the future कि ayodha उत्तर प्रदेश में हमारे लिए कितने गर्व की बात है। और हम pran pratishtha और 22 जनवरी जो pran pratishtha होने वाली है और पूरे ram temple का जो फाइनल इनॉग्रेशन जब होगा उसके बीच में किसी को आने नहीं देंगे। ये बात कान खोल के लोग क्लियर कर लें। जो भी खालिस्तानी, फालिस्तानी, पाकिस्तानी और पाकिस्तानियों के जो यहाँ पे टटपूंजे यहाँ पे पैदा हो रखे हैं ना, जो हल्ला कर रहे हैं, कान खोल के सुन लेना। कुछ बोला ना या कुछ करने की कोशिश करी, ठोक दिए जाओगे।